आज मैं आपको बेरिश इस्पिनिंग टॉप के विशय में विशय में विश्चार दोस्तों टेक्निकल एनालिसिस में आपका स्वागत है आज मैं आपको बेरिश इस्पिनिंग टॉप के विशय में विश्चार से बताऊंगा बेरिश इस्पिनिंग टॉप केंडल इस्टिक का ही एक पेटर्न है बेरिश इस्पिनिंग टॉप का नाम तीन शब्दों से मिलकर बना है bearish, spinning और top bearish शब्द का मतलब तो आप सभी जानते ही हैं bearish मतलब की मंदी और spinning शब्द का मतलब होता है गोल-गोल घुमता हुआ और top शब्द का मतलब होता है उपर की और या किसी वस्तू का उपरी भाग bearish spinning top का नाम जापान के लोगों ने एक घुमते हुए लट्टू के उपर रखा है लट्टू तो आप सभी ने देखा ही होगा और शायद अपने बच्पन में चलाया भी होगा bearish spinning top candle stick pattern चार्ट में कुछ इसी प्रकार से दिखाई देता है bearish spinning top bearish candle stick pattern है या कहें कि यह मंदी को प्रदर्शित करने वाला candle stick pattern है इसका मतलब यह है कि अब वस्तू में तेजी का समय समाप्त हो गया है और अब मंदी की शुरुवात होने वाली है bearish spinning top candle stick pattern single candle stick pattern है या कहें कि यह एक candle से बनता है आप इसे वीडियो में देख सकते है bearish spinning top candle stick pattern की एक मात्र candle small bearish candle stick होती है या कहें कि यह छोटी मंदी की candle होती है यह लाल रंग की होती है bearish spinning top candle stick pattern में रंग का कोई इतना अधिक महत्व नहीं है bearish spinning top candle stick pattern हमेशा चार्ट में लंबी तेजी के बाद बनता है या कहें कि यह चार्ट के टॉप पर बनता है इस candle stick pattern के बनने के बाद तेजी की संभावना खतम हो जाती है confirmation मिलने के बाद बिकवाली करने से फाइदा जरूर होगा तो चलिए अब बात करते हैं कि bearish spinning top candle stick pattern के से बनता है और इसके बनने में किन-किन बातों का विशेज ध्यान रखना पड़ता है bearish spinning top candle stick pattern एक मात्र candle से बनता है जो की small bearish candle stick होना चाहिए या कहें कि छोटी मंदी की candle होना चाहिए जिस दिन यह candle stick pattern चार्ट में बनता है उस दिन यह candle बाजार में एक सिमित छेतर के अंदर ही ट्रेट करना चाहिए मतलब की एक small candle stick के बराबर यह अपना high और low बनाता है इसके बाद जब यह candle close हो उस समय यह अपने open price के नीचे जाकर बंद होना चाहिए इस candle stick pattern में सबसे महत्वपून ध्यान रखने वाली बात यह है कि इस candle की body की तुलना में upper shadow और lower shadow दुगुनी या उस से कम हो सकती है upper shadow और lower shadow एक दूसरे की तुलना में थोड़ी बड़ी या छोटी हो सकती है लेकिन upper shadow और lower shadow की तुलना में बराबर या बड़ी हो तो यह candle stick pattern बहुत अच्छी तरह से काम करेगा bearish spinning top candle stick pattern में volume का भी बहुत अधिक महत्व होता है bearish spinning top candle stick pattern से पहले जो भी candle है उसमें जितना volume है उससे अधिक volume bearish spinning top candle stick pattern की candle में होना चाहिए अगर सीधे शब्दों में कहें तो bearish spinning top candle stick pattern की एक मात्र candle में volume पिछली candle की तुलना में अधिक होना चाहिए bearish spinning top candle stick pattern आपको चार्ट में दो प्रकार से दिखाई दे सकता है यह दोनों प्रकार आप वीडियो में देख सकते हैं यह दोनों एक ही प्रकार से अपना काम करते हैं वेसे तो bearish spinning top candle stick pattern में रंग का कोई महत्व नहीं है लेकिन यह मंदी को प्रदर्शित करने वाला candle stick pattern है तो यह लाल रंग का बने तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी bearish spinning top candle stick pattern आपको इंट्राडे चार्ट, daily चार्ट, weekly चार्ट और मंथिली चार्ट में भी दिखाई दे सकता है यह candle stick pattern इन सभी चार्ट में बहुत अच्छी तरह से काम करता है लेकिन यह candle stick pattern इंट्राडे चार्ट, daily चार्ट और weekly चार्ट में बहुत बार दिखाई देता है और यह candle stick pattern इंट्राडे चार्ट, daily चार्ट और weekly चार्ट में बहुत अच्छी तरह से अपना काम करता है जिस दिन यह candle stick pattern चार्ट में बनता है उसके अगले दिन कई बार भाव अच्छी मंदी के साथ या कहें की gap down open होते हैं जब ऐसा हो तो यह हमारे लिए विकवाली करने का पून रूप से confirmation हो जाता है इस candle stick pattern के बनने के बाद बाजार में seller की पकड मजबूत हो जाती है अगर आप intraday trading करते हैं तो आप इसे 5 minute, 15 minute और hourly chart की time frame में देखिए तो आप इससे अच्छी तरह से मुनाफा कमा सकते हैं और अगर आप positional trading करते हैं तो आप इसे daily chart और weekly chart की time frame में देखिए तो आप इससे ज्यादा अच्छी तरह से मुनाफा कमा सकते हैं तो दोस्तो अब आपको पता चल गया होगा कि bearish spinning top candle stick pattern केसे बनता हैं और इसके बनने से बाजार में क्या प्रभाव परता हैं तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि bearish spinning top candle stick pattern केसे काम करता हैं मान लीजिए कि कल चार्ट में bearish spinning top candle stick pattern तयार हो गया था और आज की जो नई candle हैं वह अच्छी मंदी के साथ खुले या कहें कि gap down open हो तो आपको बाजार में बिक्वाली करना हैं या फिर bearish spinning top candle stick pattern के बाद जो भी नई candle हैं वह जब तक bearish spinning top candle stick pattern के low के नीचे जाकर बंद नहीं हो जाती तब तक आपको बाजार में बिक्वाली नहीं करना हैं bearish spinning top candle stick pattern में नई candle का भाव bearish spinning top candle stick pattern के low के नीचे जाकर बंद होना बहुत जरूरी हैं क्योंकि यह हमारे लिए बिक्वाली करने का पून रूप से confirmation हो जाता हैं जब भाव bearish spinning top candle stick pattern के low के नीचे जाकर बंद हो जाए तो आपको बाजार में बिक्वाली करना हैं और बिक्वाली करने के तुरंत बाद bearish spinning top candle stick pattern के high के उपर का stop loss लगाना हैं bearish spinning top candle stick pattern में कुछ बाते हैं जो आपको विशेश रूप से ध्यान रखना बहुत जरूरी हैं नमबर एक bearish spinning top candle stick pattern में रंग का कोई महत्व नहीं होता हैं नमबर दो candle की upper shadow और lower shadow थोड़ी बड़ी या छोटी हो सकती हैं नमबर तीन अपर shadow और lower shadow बोड़ी की तुलना में दुगुनी या उससे कम हो सकती हैं तो चलिए अब bearish spinning top candle stick pattern को हम चार्ट में समझते हैं आपको चार्ट में लंबी तेजी के बाद bearish spinning top candle stick pattern दिखाई दे रहा होगा और इसका volume भी बढ़ते हुए क्रम में हैं अब आपको इसमें बिक्वाली करने के लिए यहा देखना हैं कि bearish spinning top candle stick pattern के बाद नई candle अच्छी मंदी के साथ खुले या कहें कि गेब्डाउन ओपन हो तो आपको बाजार में बिक्वाली करना हैं तो अब आप इस चार्ट में देखिए इस चार्ट में bearish spinning top candle stick pattern के बाद नई candle तो गेब्डाउन ओपन नहीं हुई हैं तो अब आपको इसमें बिक्वाली करने के लिए यहा देखना है बेरिश स्पिनिंग टॉप केंडल स्टिक पैटर्न के लो के नीचे जाकर बंद हो जाए तो आपको बाजार में बिक्वाली करना है तो अब आप इस चार्ट में देखिए इस चार्ट में बेरिश स्पिनिंग टॉप केंडल स्टिक पैटर्न के बाद दूसरे नंबर की केंड bearish spinning top candle stick pattern के low के नीचे जाकर बंद हो रही है तो आपको इसमें बिक्वाली करना है और बिक्वाली करने के तुरंत बाद bearish spinning top candle stick pattern के high के उपर का stop loss लगाना है क्योंकि stop loss लगाना बहुत जरूरी होता है इसके बाद profit booking के लिए आपको यह देखना है कि जब तक chart में कोई ऐसा signal न बन जाए जो की बाजार का trend बदल सकता हो तब तक आपको profit book नहीं करना है जब आपको कोई ऐसा signal दिख जाए जो बाजार का trend बदल सकता हो तो आपको तुरंत profit book करना है तो दोस्तो आज आपने bearish spinning top candle stick pattern के विशय में विस्ताफ से सीखा उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में हैं तो आप comment box में जाकर पूछ सकते हैं आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे गुड़ बाई धन्यवाद